अगे बढ़ते हुए ब्लॉक मुरादाबाद इस्थित मुहम्मदपुर भगवनपुर गाउं पहुची लगभग 55 की आबादी वाली यह ग्राम पंचायत जिला मुख्याले से 10 किलोमीटर तो वहीं ब्लॉक से इस ग्राम पंचायत की दूरी मातर 10 किलोमीटर ही है वर्तमान समय में इस गाउं के प्रधान नीरच पंडित हैं इस गाउं में कुल वोटर संख्या 1800 तो वहीं राशनकार धारकों की संख्या लगभग 400 बताई गई बात अगर शिक्षा की करें तो प्राइमरी वा जूनियर हाई स्कूलों में लगबग 210 बच्चे शिक्षा ग्रहन करते नजर आए इसी के साथ व्रधा पेंशन योजना के अंतरगत आने वाले लाबारती भी लगबग 30 नजर आते हैं वहीं विद्वा पेंशन योजना के अंतरगत भी 30 लाबारती लाबानवित होते दिखाई दिये ग्राम प्रधान ने बताया कि उन्होंने अपने गाउं में सडकों का निर्मार करवाया है साथ ही बिजली के पोलों को भी लगवाया है उन्होंने बताया गामीडों को परिशानी से बचाने के लिए उन्होंने पत्प्रकाशन की भी पूरी विवस्ता करवाई है जिसके अंतरगत आने वाली सोलर लाइटे भी उन्होंने सडकों के किनारे लगवाई है ग्राम प्रधान दौरा वर्तमान समय में गाउं में शौचालियों का निर्मार भी करवाया गया है जिससे गाउं को शौचमुक्त बनाया जा सके इस्ताथी प्रधान मंत्री आवास योजना के अंतरगरत पात्रों को आवास भी वित्रित किये जा चुके हैं इस गाउं में लगबग 42 हेंट पंप दिखाई दिये वहीं बिजली की वेवस्ता दुरुस्त होने के चलते लगबग 150 बिजली के पोल वाद दो बिजली के ट्रांसफर्मर भी गाउं में नज़र आते हैं ग्राम परदान ने ABPS न्यूस टीम के माध्यम से राज्य सरकार वाकेंज सरकार से मांग की है कि जल्द से जल्द उनको फंड मुहिया कराएं जिससे रुका हुआ विकास कारें तेजी से आगे बढ़ाया जा सके वहीं ग्रामीडों ने भी ABPS न्यूस टीम के कैमरे के सामने आकर बताया कि गाउ में स्वास्ते सेवाओं की स्थितिक खराब है उन्होंने पताया कि जल्द से जल्द सरकास प्रदान को फंड मुहिया कराएं जिससे प्रदान गाउ में विकास कारें तेजी से कराएं जो भी चोध में राज्यवित का जो भी पैसा आया उसका सब में ने काम करा है सई तरीक से गोँ में कोई आदमी गवों में बुराई करने वाला नहीं है कि लगदीश कुमार है और मैं गराम मोहबत पर भगबंद पर का निवासी हूं और यहां पर गराम प्रदवादान निरश पांडी जी ने यहां पर काफी विकास कारवे कि जैसे कि सौचल्य निर्माड करेवाना गरीबो पर के लिए मुफ्थ आवास दिल वाना और सखत पर कारण लंवाना खरळे बन वाना नालिय बन वाना और और प्रदान जी ने हमारे गाओं में और हमारे गाओं के प्रदान जी ने काफी बिकास के लिए मदद करना इनका काम रहा है अलाव जलाना सर्दियों के टाइम में इनका कार्य रहे है और काओं में प्रकास के लिए सोरे लाइट का निर्माण करवाया गया है झाल